दोस्तों, सुबह उठने के, सैर करने के, एक्सरसाइजेज करने के फायदे तो हर कोई जानता है, परंतु सुबह उठने का मन किसी का नहीं करता है और खासकर डायबिटीज के पेशेंट का तो बिल्कुल मन नहीं करता है। फिर वो ताकत पाने के लिए बहुत सारी चीज़ें ट्राई करते हैं, जिनमें से बहुत सारी चीज़ें साथ में ढेर सारी शुगर्स भी लेके आती हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ तीन ऐसी जड़ी बूटियां डिस्कस करूंगा जो ढेर सारी ताकत लाने के साथ साथ शुगर को भी कंट्रोल करती हैं। और ये जो लास्ट वाली है, तीसरे वाली है, ये तो अगर डोज में ज़्यादा ले ली जाए तो ये हाइपोग्लाइसीमिया तक कॉज कर सकती है। तो पहली जड़ी बूटी है हमारी सफ़ेद मुसली, जिसको इंडियन स्पाइडर प्लांट भी बोला जाता है और ये इंडियन वाइग्रा या हर्बल वाइग्रा नाम से भी बदनाम है, जबकि ऐसा नहीं है। ये फुल पैकेज है, पूरी बॉडी पे काम करती है, इवन माइंड पे भी काम करती है। ये स्ट्रेस को डिक्रीज करती है, स्ट्रेस घटाती है, एंजाइटी घटाती है और स्ट्रेंथ, जो फिजिकल स्ट्रेंथ है, जैसे हमने बात करी कि फिजिकल एक्टिविटी करने का मन ही नहीं होता, तो ये फिजिकल एक्टिविटी कराती है, एक्सरसाइज में आपको जो है स्ट्रेंथ देगी, स्टेमिना देगी। साथ में क्या करती है, हार्मोन्स को रेगुलेट करती है और इंसुलिन भी तो हार्मोन ही है। ये डायबिटीज एक मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, सारा चय अपचय का पूरा एक बीमारियों का समूह है। तो इसमें ये मेटाबॉलिक सिंड्रोम में इन हार्मोन्स का बहुत ज़्यादा रोल रहता है, तो ये हार्मोन्स को रेगुलेट करती है। इवन ये स्ट्रेस हार्मोन को भी कम करती है, जो हमने कॉर्टिसोल की जिसकी बात करी थी पिछले वीडियो में भी। तो साथ में ये प्रूवन एंटी डायबिटिक इसके इफेक्ट्स हैं। अब ज़्यादा स्टडी दिखाने के चक्कर में थोड़ा सा वीडियो बोरिंग हो जाता है, लंबा हो जाता है, तो मैं स्टडीज़ नहीं दिखाऊंगा, आप लोग ऑनलाइन देख सकते हैं स्कॉलर्स की स्टडी, ठीक है। इसके साथ ये वेट, देखिए वेट को कम करने में मदद करती है, जबकि आयुर्वेद में इसको ब्राह्मण बोला गया है। परंतु अगर जब जैसे किसी की मस्कुलर स्ट्रेंथ बढ़ेगी, किसी की जो क्रांति आएगी शरीर में, एनर्जी आएगी, तो वो एक्सरसाइज करेगा। जब वो एक्सरसाइज ज्यादा करेगा तो उसका वेट भी ऑब्वियसली कम होगा। इसके साथ ही इनफर्टिलिटी में भी, डायबिटीज की वजह से कई लोगों में इनफर्टिलिटी होती है। अभी बहुत यंग एज में डायबिटीज हो गई होती है और आगे चल के बच्चे नहीं होते हैं, तो उसमें भी ये सफेद मुसली, ऐसा नहीं सिर्फ मेल में ही, ये फीमेल्स में भी बहुत ज्यादा फायदेमंद रहती है। तो इसको सब ले सकते हैं, बस थोड़ा डोज का ध्यान रखना है। इसमें अपने डोज जो है आधे चम्मच से ज्यादा कोशिश करना है नहीं लेनी है, और इसको दूध के साथ लेना है। थोड़ा कोसा गर्म दूध हो, ल्यूकवार्म दूध हो, या अगर किसी के दूध नहीं हो तो वो गर्म पानी के साथ भी, इसको कोसे पानी के साथ भी ले सकते हैं। इसकी मात्रा अगर ग्राम्स में बताऊं तो दो से चार ग्राम आपने इसको लेना है। तो ये बहुत ही बढ़िया औषधि है दोस्तों, और ध्यान रखिए कि मेल फीमेल दोनों के लिए बहुत बढ़िया औषधि है। अगली औषधि की बात करें तो अगली है शतावरी, जिसको हिंदी में सतावर बोला जाता है, इंग्लिश में एस्पेरागस बोला जाता है। इसमें भी वो ढेर सारे विटामिन, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट सारी चीजें होती हैं और साथ में ये एंटी इन्फ्लामेटरी भी होती है। ये भी स्ट्रेंथ बढ़ाती है, स्टेमिना बढ़ाती है, ये भी हार्मोन्स को रेगुलेट करती हैं और इसको फीमेल की दवाई लोग बोलते हैं, लेकिन ये मेल्स में भी उतनी ही फायदेमंद है। जैसे पिछली थी मुशली, उसको मेल की दवाई समझते हैं, जबकि वो फीमेल्स में भी उतनी ही फायदेमंद है और इसको फीमेल की दवाई समझते हैं। ये किसी को जैसे सिजेरियन सेक्शन कईयों का होता है तो वो हार्मोन जो दूध बनाने वाला हार्मोन होता है लेडीज़ में, वो नहीं उतना अच्छे से रिलीज हो पाता है पूरा कोऑर्डिनेशन में, तालमेल में, तो उनको जो है तो ब्रेस्ट मिल्क नहीं बनता है, तो उनमें भी ये दी जाती है। तो ज़्यादातर ये जो है तो फीमेल्स में जैसे दी जाती है तो इसलिए इसको फीमेल ड्रग समझते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, ये मेल्स में भी उतनी ही फायदेमंद है। तो ये सारे हार्मोन्स को बैलेंस करने में भी बहुत ज़्यादा मदद करती है। ये वेट को कम करने में ये भी वैसे इनडायरेक्टली बहुत सही से मदद करती है। जब फिजिकल स्ट्रेंथ बढ़ेगी, जब क्रांति आएगी, तो उठने का मन भी करेगा, एक्सरसाइज करने का मन भी करेगा, और जो बंदा ज़्यादा एक्सरसाइज करेगा उसका वेट ऑब्वियस है कम होना। इसके साथ ही इसमें, इसमें एंटी कैंसर जो तत्व हैं वो भी पाए गए हैं, एंटी डायबिटिक ये भी है, और साथ में ये यूटीआई पे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जो पेशाब का इन्फेक्शन होता है, उसमें भी बहुत ज़्यादा मदद करती है। डायबिटीज़ के पेशेंट्स में क्या होता है कि अगर शुगर 200 से ऊपर रहती है तो थोड़ी थोड़ी वो पेशाब में आती रहती है, तो जब पेशाब में शुगर होगी तो कीटाणुओं के लिए बहुत अच्छा भोजन होगा, तो कीटाणु वहाँ पर ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं, तो बार बार यूटीआई हो सकता है, पेशाब में इन्फेक्शन हो सकता है। साथ साथ कई बार डायबिटीज़ के रोगियों में वो ग्लिफ्लोजिन्स दी जाती हैं, डापाग्लिफ्लोजिन वगैरह, तो उससे क्या होता है, जो ब्लड का शुगर होता है वो पेशाब के रूप में बाहर निकाला जाता है, तब भी यूटीआई होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो वहां पे भी ये एक सपोर्टिव ड्रग बड़ी अच्छी साबित हो सकती है, ताकत भी देगी और साथ में जो रिकरेंट यूटीआई होते हैं उनमें भी उनको प्रिवेंट करने में, अगर है तो उनको क्योर करने में बहुत ज़्यादा फायदा दे सकती है। इसकी भी जड़ ही लेते हैं, जड़ को सुखा के जो उसका पाउडर बनता है, चूर्ण होता है, उसको लेते हैं और इसकी भी मात्रा आधे चम्मच से लेकर दो चम्मच तक हो सकती है। इसकी जो है तो जो मैक्सिमम डोज है वो थोड़ी सी बढ़कर है, इसके दो चम्मच भी लिए जा सकते हैं। ग्राम्स में बताऊं तो तीन से दस ग्राम इसका लिया जाता है और इसको भी कोसे दूध के साथ, अगर दूध नहीं है तो कोसे पानी के साथ लिया जाना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है। और ये जो इसकी हरियाली है, अगर इसका जूस निकाला जाए तो इसका जूस भी फायदेमंद होता है, तो उसके जूस के दो से तीन चम्मच लिए जाने चाहिए, तो ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है। सिर्फ शुगर के रोगियों में ही नहीं, बाकी और भी रोगियों में, और भी लोगों में, और भी आम आदमियों में जिनको स्ट्रेंथ चाहिए, वाइगर, वाइटलिटी सब चीजें चाहिए। अगली जो जड़ी है हमारी वो है अश्वगंधा। अश्वगंधा की भी जड़ बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है। इसको इंडियन विंटर चेरी इंग्लिश में बोला जाता है या इंडियन जिंगसेंग बोला जाता है। इसका भी बहुत अच्छा तरीका है काम करने का। ये सबसे पहला तो इसका इसका डायबिटीज़ में बहुत बड़ा काम क्या है कि ये वेल नोन है शुगर को डाउन करने के लिए, ये इंसुलिन की सेंसिटिविटी बढ़ाता है, इंसुलिन की सिंथेसिस भी बढ़ाता है और शुगर को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तभी शुगर के रोगी अगर इसको ताकत के लिए भी खा रहे हैं तो इसकी डोज का ध्यान रखें और अपनी शुगर को चेक करते रहें, नहीं तो ये अगर अंग्रेजी दवाइयों के साथ साथ ली जाए, ज़्यादा मात्रा में ले ली जाए तो हाइपोग्लाइसीमिया भी हो सकता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। ये भी स्ट्रेस कम करने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसको खा लेते हैं तो नींद बड़ी दबा के आती है। जैसे हमने पिछले वीडियोस में समझा था स्लीप हाइजीन, नींद की सफाई कैसे करें, तो ये स्लीप हाइजीन में बहुत ज़्यादा मदद करती है अश्वगंधा। इसके साथ बीपी को भी, जो जैसे शुगर के साथ साथ कईयों को बीपी बढ़ता है, हाइपरटेंशन होती है, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा ये फायदेमंद होती है। ये कॉर्टिसोल हार्मोन जो स्ट्रेस हार्मोन होता है उसकी लेवल को भी घटाती है। तो इसीलिए तो देखिए स्ट्रेस को भी कम करेगी, एंजाइटी को कम करेगी, नींद अच्छी आएगी और ये हार्मोन्स को बढ़ाती है, जो अच्छे वाले हार्मोन्स हैं उनको बढ़ाती है और इवन फीमेल्स में भी बढ़ाती है। ये भी दवाई ज़्यादा मर्दों की दवाई गिनी जाती है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये लेडीज़ के लिए भी उतनी ही ज़्यादा फायदेमंद है जितनी ये जेंट्स के लिए है। इसके साथ ये क्या करती है, मसल्स और बोन्स को नरिश करती है, ये ताकत देती है। बहुत सारे जिम वाले लोग, बॉडी बिल्डर लोग ये चीज़ खाते हैं। अश्वगंधा का पाउडर वो लोग लेते हैं, अपने जो भी सप्लीमेंट्स होते हैं उनके साथ इसको बहुत लोग लेते हैं जो चीज़ों को समझते हैं। ये फोकस, अब देखिए मर्द भी छोड़ो, औरत भी छोड़ो, ये बच्चे तक ले सकते हैं। ये बच्चों में भी जो फोकस होता है पढ़ाई करने के लिए, जो पूरा ध्यान होता है, तो उस ध्यान को बढ़ाने में भी मदद करती है। स्ट्रेस की क्रेविंग्स को घटाती है। देखिए शुगर के पेशेंट्स में, मोटापे के पेशेंट्स में बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है। कैसे? ये स्ट्रेस की वजह से जो क्रेविंग होती है, स्ट्रेस हो जाती है, खाने के ही दौड़ते हैं, उसको कम करती है। इसके साथ डायबिटीज़ के पेशेंट्स में क्या होता है, चिड़चिड़ापन होता है, इरिटेबिलिटी होती है, तो उसको भी ये कम करती है। इसकी जड़ों का चूर्ण यूज करना चाहिए और वो भी आधे चम्मच से लेकर मैक्सिमम एक चम्मच तक। और ये भी इसका साइड इफेक्ट मैंने जैसे पहले भी बताया, ये भी हाइपोग्लाइसीमिया कॉज कर सकती है। कई बार जैसे अगर कोई खाली पेट ही ले लेते हैं और कईयों को जैसे पहले से गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम रहती है, यहाँ पे पेट में एपिगैस्ट्रिक बर्निंग रहती है, रिफ्लक्स डिजीज वगैरह होती है, तो उनमें ये थोड़ी सी कई बार पेट में हल्की फुल्की जलन पैदा कर देती है, तो वो लोग थोड़ा डोज कम कर लें। तो अब प्रश्न उठता है कि क्या इन दवाइयों को तीनों को इकट्ठा लिया जाए या फिर एक एक करके इनको अकेले अकेले महीने महीने का, दो दो महीने का कोर्स किया जाए। तो दोस्तों अगर आपने इनको इकट्ठा लेना है तो जो इनकी मिनिमम डोज है उतनी उतनी ये तीनों दवाइयाँ आप दूध के गिलास में डाल के पीजिएगा, आपको बहुत फायदा मिलेगा। और अगर आपने इनको एक एक करके लेना है या दो को लेना है तो थोड़ी थोड़ी आप डोज इनकी बढ़ा सकते हैं। ये आपको अकेली अकेली भी फायदा देंगी, ये आपको कॉम्बिनेशन में भी फायदा देगी, पर कॉम्बिनेशन में बस आपने डोज का ध्यान रखना है। जुड़े रहिए हमारे साथ, लाइक कीजिए इस वीडियो को, कमेंट करिए अगर कोई आपका डाउट है तो।